जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय वैशाख मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस वर्ष 2022 में वैशाख मास का पावन महीना 17 अप्रैल दिन रविवार से आरंभ हो चुका है और इस वैशाख मास में हम जो भी धर्म कर्म करते हैं, मनुष्य जितने भी धर्म कर्मों का पालन करता है, वैशाख मास में प्रातःकाल के स्नान के नियम का पालन करता है तथा अन्य भक्ति के सब नियमों का पालन करता है, उतना ही मनुष्य के जीवन में सुख संपत्ति आनंद आ जाते हैं। इसलिए श्री हरि विष्णु भगवान जी के इस प्रिय मास में भगवान की अधिक से अधिक भक्ति करनी चाहिए। वैशाख मास को माधव मास भी कहा जाता है। तो वैशाख_मास_महात्म्य के अध्याय 1 से लेकर अध्याय 6 तक की कथा को आप हमारे चैनल पर सुन चुके हैं। तो आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं वैशाख_मास_महात्म्य के सातवें अध्याय की परम पावन कथा, जो कि इस प्रकार है। देवऋषि नारद जी आगे की कथा का वर्णन करते हुए राजा अम्बरीश से कहने लगे हैं कि हे राजन, मिथिलापुरी का राजा ये अद्भुत चरित्र देखकर ऋषि के आगे हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और कहने लगा कि हे महात्मा, इस धर्म को विस्तार पूर्वक सुनने की मेरी इच्छा है, जिससे यह इक्ष्वाकु वंश का राजा मोक्ष को प्राप्त हुआ। श्रुतिदेव ब्राह्मण कहने लगे हैं कि हे राजन, तुम धन्य हो जो युवा अवस्था में ही तुमको भगवान के प्रिय धर्म के लिए इतना प्रेम है। जिसका भगवान के चरणों में प्रेम हो जाता है उसके ऊपर भगवान की कृपा हो जाती है। मनुष्य अगर भगवान से प्रेम करता है, भगवान की भक्ति करता है, तो भगवान उस मनुष्य के ऊपर सदा कृपा करते हैं। हे राजन, बहुत धर्मों के संचित शुभ कर्मों के बिना प्राणी की बुद्धि भगवान की कथा आदि में नहीं लगती। इस युवा अवस्था में इतना बड़ा राज्य पाकर तुम्हारी ऐसी परम शुद्ध बुद्धि को देखकर मैं तुमको श्रेष्ठ वैष्णव मानता हूँ। इसलिए मैं सारी कथा तुमको सुनाऊंगा। इस कथा को तुम श्रद्धा भावना से सुनना, क्योंकि भगवान के भक्त अगर कथा को श्रद्धा भावना से सुनते हैं तो उन पर भगवान की अनंत कृपा हो जाती है। हे राजन, तुम्हें मैं भगवान का शुद्ध भक्त जानकर श्रेष्ठ वैष्णव धर्म तुमसे कहता हूँ, जिसके श्रवण मात्र से प्राणी जन्म मरण के बंधन से सदा के लिए छूट जाता है। जैसे प्रत्येक मनुष्य के लिए शौच, स्नान, संध्या, तर्पण आदि नित्य नियत कर्म हैं, वैसे ही वैशाख मास के भी कुछ कर्म हैं। वैशाख मास के धर्मों के समान और कोई धर्म नहीं है। जो मनुष्य इन धर्मों का पालन करता है उसके ऊपर भगवान की अनंत कृपा हो जाती है। भगवान उसको सुख संपत्ति आनंद प्रदान करते हैं, उसको मोक्ष भी मिल जाता है। लेकिन जो मनुष्य वैशाख मास के इन धर्मों का पालन नहीं करते उनको स्वर्ग की प्राप्ति नहीं होती। जैसे बिंद राजा की प्रजा उपद्रवों से नष्ट हो जाती है, ठीक ऐसे ही मनुष्य शरीर को प्राप्त करके जो प्राणी हरि भजन नहीं करते उनका जन्म भी प्राय नष्ट हो जाता है, उनका मनुष्य जन्म लेना व्यर्थ हो जाता है। हे राजन, वैशाख मास के धर्म जैसे जल का घड़ा देना, प्याऊ लगाना, मार्ग में छाया करना, जूता, खड़ाऊ, छतरी तथा पंखे का दान करना, श्रम को दूर करने वाले गोरस का दान करना, बावली, कुआं, तालाब तथा धर्मशाला आदि बनवाना, नारियल, ईख, कपूर और कस्तूरी आदि का दान करना, चंदन आदि सुगंधित द्रव्य, शैया, खाट, आम और दूसरे फल, पुष्प तथा सायंकाल के समय शरबत का दान करना, पूर्णिमा के दिन सब तरह के अन्न का दान करना, चैत्र मास की अमावस्या को करील का दान करना, सूर्योदय से पहले प्रतिदिन स्नान करना, भगवान का पूजन करना, भगवान की कथा सुनना, श्रीमद् भगवत गीता का पाठ सुनना, श्रीमद् भागवत महापुराण का पाठ सुनना, गौओं को घास डालना, ब्राह्मणों के चरण धोना, गुड़, सौंठ, आंवले का दान, यात्रियों की सेवा, इन सब धर्मों का पालन करने मात्र से भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। स्त्री को चाहिए कि वैशाख मास में प्रतिदिन पूरी श्रद्धा भावना से भगवान का पूजन फल और फूलों से करे। इससे स्त्री सदा सौभाग्यवती बनी रहती है, उसको श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति होती है। इसलिए वैशाख मास में स्त्रियों को विशेष रूप से भगवान की भक्ति करनी चाहिए। जो स्त्री वैशाख मास के संपूर्ण दिनों में प्रातः स्नान के नियम का पालन करती है, भगवान की कथा सुनती है, उसके ऊपर भगवान की अनंत कृपा हो जाती है। भगवान के पूजन करने से भगवान सब कुछ प्राप्त करवा देते हैं। जिसकी भगवान के चरणों में श्रद्धा, प्रेम भावना, भक्ति है, उसके ऊपर भगवान की अनंत कृपा हो जाती है। हे राजन, इस वैशाख मास में भगवान श्री हरि विष्णु जी लक्ष्मी माँ और अपने पार्षदों के साथ इस पृथ्वी पर लोगों के घर में जाकर उनकी परीक्षा करते हैं। जो भी इन दिनों उनका पूजन नहीं करता वह अवश्य ही रौरव आदि नरक में पड़ता है और फिर पांच बार राक्षस योनि प्राप्त करता है। इसलिए इस वैशाख मास में अन्न और जल से भूखे प्यासे प्राणियों की सेवा करनी चाहिए। इससे भगवान प्रसन्न हो जाते हैं और जिससे भगवान प्रसन्न हो जाएं उस मनुष्य को सभी तरह के सुख वैभव, धन संपत्ति आदि प्राप्त हो जाते हैं। हे राजन, जो श्री हरि विष्णु भगवान जी को प्रिय लगने वाले माधव मास अर्थात वैशाख मास में स्नान करके मधुहंता लक्ष्मीपति दामोदर की विशेष विधि के साथ भक्तिपूर्वक पूजा करता है और अपनी शक्ति के अनुसार दान देता है, वह मनुष्य इस लोक का सुख भोग कर अंत में श्री हरि के पद को प्राप्त होता है। हे राजन, जैसे सूर्य उदय होने पर अंधकार नष्ट हो जाता है, उसी प्रकार वैशाख मास में प्रातः स्नान करने से अनेक जन्मों की उपार्जित पाप राशि नष्ट हो जाती है। श्री हरि विष्णु भगवान जी ने माधव मास अर्थात वैशाख मास की महिमा का विशेष प्रचार किया है। अतः इस महीने के आने पर मनुष्यों को पवित्र करने वाले पुण्य जल से परिपूर्ण गंगा तीर्थ, नर्मदा तीर्थ, यमुना तीर्थ अथवा सरस्वती तीर्थ में सूर्योदय के पहले स्नान करके भगवान माधव की पूजा करनी चाहिए। अगर तीर्थ स्थान में प्रातः स्नान ना किया जा सके, भगवान की पूजा ना की जा सके, तो घर में शुद्ध भाव से प्रतिदिन सूर्य उदय होने से पहले तक स्नान करके भगवान का पूजन करना चाहिए। अगर सूर्य उदय होने से पहले स्नान ना किया जा सके तो सूर्य उदय होने के पश्चात भी स्नान किया जा सकता है, लेकिन वैशाख मास में प्रातः स्नान जल्दी से जल्दी करना चाहिए। इससे भगवान की अनंत कृपा मिलती है। जो मनुष्य इन धर्म कर्मों का पालन करते हैं उनको अवश्य ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। हे राजन, वैशाख मास में जिसने अपना तन मन धन भगवान के चरणों में लगा दिया, अपनी बुद्धि भगवान के चरणों में लगा दी, उस पर भगवान की इतनी कृपा हो जाती है कि उसको सभी शास्त्रों का ज्ञान अपने आप हो जाता है, क्योंकि भगवान जिस पर कृपा कर देते हैं उसको स्वयं अपने आप सब ज्ञान हो जाता है। भगवान अपने भक्तों को कभी किसी चीज की कमी रहने ही नहीं देते। इसलिए हे राजन, वैशाख मास में सबको इन धर्म कर्मों का पालन करना चाहिए ताकि भगवान की अनंत कृपा को प्राप्त किया जा सके। तो यहीं पर वैशाख मास महात्म्य के सातवें अध्याय की कथा का विश्राम होता है। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को आपने सुना। प्रत्येक अध्याय की कथा को आपको सुनाया जाएगा। साथ ही आप श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को भी हमारे चैनल पर अवश्य सुने और श्रीमद् भगवत गीता के एक एक अध्याय की कथा को भी आपको सुनाया जाएगा, क्योंकि वैशाख मास के इस पावन समय में मनुष्य जितने भी सदग्रंथों का पाठ करता है या सुनता है उससे भगवान की कृपा को प्राप्त किया जा सकता है और जिसके ऊपर भगवान की कृपा हो जाती है उसको अवश्य ही सुख संपत्ति आनंद मिल जाते हैं। उस मनुष्य की सभी मनोकामनाओं को भगवान अपनी कृपा से पूरा कर देते हैं और उस मनुष्य को अपने जीवन के अंतिम समय में मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है और मोक्ष को प्राप्त करना हर मनुष्य के जीवन का परम लक्ष्य है। इसलिए वैशाख मास के महात्म्य के प्रत्येक अध्याय की कथा में बारंबार इस बात पर विशेष महत्व दिया गया है कि वैशाख मास में प्रातः स्नान करना, भगवान की कथा को सुनना और वैशाख मास महात्म्य की कथा को सुनना, यथाशक्ति दान दक्षिणा आदि देना, इन सब धर्मों का पालन करना चाहिए। इससे भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी की वैशाख मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय वैशाख मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।